दोस्तों, इस ग्लास के ऊपर हम बनाने वाले हैं एक प्यारा सा ड्राइंग। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे आउटलाइन बना लिए है पुराना ड्राइंग की मदद से। फिर उसके बाद यहाँ पे आउटलाइन को फील करने के लिए ब्लैक एक्रेलिक कलर का इस्तेमाल किए हैं। ये एक ग्लास पेंटिंग है दोस्तों। तो नॉर्मल पेंटिंग में जो होते हैं वो लास्ट में करना होता है, वो पहले कर रहे हैं, और जो पहले करना होता है उसको लास्ट में करेंगे। मतलब कि यहाँ पे जो एलिमेंट्स हम ऐड कर रहे हैं वो लास्ट में किया जाता है नॉर्मल पेंटिंग में, लेकिन ग्लास पेंटिंग में ये पहले बनाना पड़ रहा है। फिर उसके बाद यहाँ पे हम बैकग्राउंड को कवर करेंगे। दोस्तों, ये एक्रेलिक सीट अगर आपको चाहिए तो इसका लिंक हम पिन कमेंट में दे रहे हैं, वहाँ से आप परचेज कर सकते हैं। यहाँ पे हमने आउटलाइन बना लिया है, उसके बाद यहाँ पे हम कर रहे हैं कलरिंग, और कलरिंग के लिए यहाँ पे यूज किया एक्रेलिक कलर का, उसका भी लिंक आपको पिन कमेंट में मिल जाएगा। दोस्तों, ग्लास पेंटिंग का खास बात ये होता है कि मुझे भी नहीं पता कि ये पेंटिंग कैसा बनने वाला है। जब इसको पलटेंगे ना तो कुछ जादू जैसा होगा, या तो अच्छा बनेगा या बुरा। तो रिजल्ट देख करके जाना कि ये पेंटिंग कैसा होने वाला है। हमारा पेंटिंग रेडी है, पलटेंगे, वन टू थ्री। दोस्तों, अगर आपको ये पसंद आए तो इस वीडियो को कर देना लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब।